बारिश की वेसे आना पड़ा जिव आज है हमारा 75 हाट का पाँच वार दिन और टाइम हो गया है 6.43 फोड़ा सा लेट हो गया हूं बट स्टिल उड़ गया हूं तो अब चलते हैं फट फट अपट अपनी फर्स एकसाइज की तरफ जो है रॉनिंग तो लव यू और अमने डे के स्विवाद कर दी है पानी से वह अधा लिटर हो गया है बाकी और पीएंगे भी ज्यादा नहीं पेंगे क्योंकि भी रिनिंग करनी है तो चलो सुनते हैं अब देजरे करके नीन खोल रही है बट दिन बहुत डेजी जा रहा है मतलब ठका ठका सा रहता है ठीक है अडेप्ट हो जाएगी बोडी देखते क्या होता है बाके भी निकलते हैं और फिर आपसे लगते हैं बाई लवगी और तो हमने सोचा कि जब तक बारिश रुकते हैं तब तक जिम के इंदर चले जाते हैं तो यहां पर हम जिम में आ गए और यहां पर आकर हमने ट्रेडमिल करी और यह हमारा दूसरा जिम है हमारे जिम का मतलब दूसरी ब्रांच है तो हम वहां गए और वहां जाकर हमने थोड़े दे ट्रेडमिल करी और फिर उसके बाद साइकलिंग करी फिर साइकलिंग करने के बाद थोड़े बड़ स्ट्रेचिंग करके फिर हम जिम चले गए थे उसके बाद नभी रेनिंग कर दिया है तीन किलो मेटर की वॉकिंग और रेनिंग दोनों कर दिया है तो आपको मिलते हैं धर कौंच के बहुत थक के सुड़ा रेस्ट कर लेते हैं फिर घर चलेंगे बाई लब यू और हजवर कोड़ वह जदलम बखिज गय है तो फटा-फट ये करते हैं और फिर आप समलते हैं बाई लाव यू आप बतना आपने ब्रेक्वस्ट में क्या खाया जोके लव यू आज हमारा जुम नहीं है तो एक आउट्वर कार्ट हो गया है इंडोर में घर पी कर लेते हैं तो घर पर हम स्टार्ट कर देंग जंप आपिंग जैक्स लगाए एंड हाई नीज स्कॉड लगाई हंड्रेड एंड हंड्रेड वाल पुश अप्स एंड थर्टी फ्लैड पुश अप्स तो गाईज वरकाउट डन कर दिया है अब हम थोड़ी देर रेस्ट करते हैं और फिर खाना भाएंगे ठीक है आज का डिनर आज आज हमने पड़ा इंद्रियो द्वारा भगवत अनुभूती और हमारी बुक का नाम है हरिनाम जाब की महिमा और यह रही आज की सल्फी सो गाइस फाइनली हमने सारे टास कर दिया है और पानी भी आज का लास्त इतना वचा है जो कि मैं भी पी लूँगा तो सारे टास कंप्लीट हो गए हैं आपको यह 75 हाट पसंद आ रही होंगे तो कल फ सुरू कर दू बढ़ देखते हैं जिम से पहले जाओंगा रनिंग या वॉक करके फटा फटा आके फिर जिम चला जाओंगा ताकि दोनों बैलेंस रहे ठेक है बाकी कल फिर मिलते हैं सेम पाइम सेम जगा सेम प्लेस आप वीडियो को लाइक कमेंट शेर करेंगे एंड थें